अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से अभी-अभी एक नई अपडेट दी गई जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। आपको कब और कैसे वैक्सीन लेना चाहिए, क्या आपको बूस्टर खुराक अभी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, दूसरी खुराक आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसको स्पष्ट रूप से सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से एक नई अपडेट दी गई है जिसके बारे में आपको जानकारी होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कुछ ज़रूरी जानकारी भी दी गई है। अगर आप गलती करते हो तो आपको कुछ दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है, तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने ये वीडियो ओपन किया है तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। अगर आप सफ़र करने वाले हो, बूस्टर खुराक लेना चाहते हो या और कुछ भी रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए बूस्टर खुराक को लेकर या कोरोना वायरस को वैक्सीन को लेकर, तो यहाँ पर जो सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि अगर आपने बूस्टर खुराक की टीके की पहली खुराक ले लिया है, मतलब यहाँ पर जो पहली खुराक है या दूसरी खुराक है या तीसरी खुराक है उसमें कोई भी अंतर नहीं है, सेम वैक्सीन होती है, आपको इसमें कोई भी गलत भावना नहीं होनी चाहिए। मतलब जितनी भी वैक्सीन है वो सभी एक समान है। अगर कोई भी कोरोना से संक्रमित हो जाता है तो वहाँ पर उसको ठीक होने के बाद में वैक्सीन ले सकता है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी अगर वो ठीक हो जाता है तो। आगे कहा गया कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति को परीक्षा की तारीख के सात दिन बीत जाने के बाद में स्वास्थ्य माना जाता है, मतलब यानी बूस्टर खुराक तुरंत ठीक होने के बाद में लिया जा सकता है, लेकिन उसको कम से कम सात दिन बीत चुके हो। आगे ये कहा गया है स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से कि अगर कोई भी कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति है तो वो बूस्टर डोज ले सकता है, उसमें कुछ भी झिझकने की जरूरत नहीं है। आगे जो सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय के सहायक डॉक्टर अब्दुल्ला असीरे हैं, उनकी तरफ से कहा गया है कि कोरोना वैक्सीन की चौथी खुराक लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मतलब आपको चौथी खुराक के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आपको जो भी दिशा निर्देश लगाए गए हैं उन सभी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। बस यही सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से अभी-अभी अपडेट किया गया है।